मेरे को उसने चोरियां की, डकैती की और उल्टा कहा मेरे पे मुकदमे भी हुए।
कहीं ना कहीं वो आपके परिवार से जुड़े हैं जो चोरी या फिर जिसके द्वारा मुकदमा किया गया वो आपके परिवार से जुड़े हैं या फिर रिश्तेदार हैं?
चौरानवे में जो चोरी किया गया मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है। मैं
सो इनके देखिए हाथ में एक तस्वीर है, आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। जैसलमेर दीवान स्वर्गीय श्री ईश्वरलाल आचार्य जी 1860 है और 1881, ये क्या 21 साल,
इक्कीस साल तक, इक्कीस वर्ष तक दीवान रहे प्रधानमंत्री।
2022 में आपके साथ रॉबरी हुई और आपके साले का दामाद है जो आपके साथ रॉबरी किया है वो आपके साले का दामाद है, तो कहीं ना कहीं वो आपका रिश्तेदार तो सिद्ध होता है।
हाँ, उसने प्लानिंग किया था। हाँ।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। मैं तेज प्रताप उत्तर प्रदेश गोरखपुर से, और मैं इस समय हूँ पंडोखर धाम में। पंडोखर धाम से संबंधित बहुत सारे अपडेट हम आपको यहाँ से अपने चैनल के माध्यम से दे रहे हैं। हमारी मुलाकात ये बुजुर्ग व्यक्ति से होती है। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
नमस्कार सर, जय हिंद। हाँ, मैं जैसलमेर राजस्थान पाकिस्तान बॉर्डर के पास में है, वहाँ की इनसाइड फोर्ट में रहता हूँ और मेरा छोटा सा गेस्ट हाउस है, अभी बंद है।
कहाँ से आए हैं?
उसका नाम ईश्वर पैलेस मेरे फोर फादर के नाम से ही है और वो जैसलमेर स्टेट के 1860 से 1881 तक जैसलमेर स्टेट के दीवान रहे हैं। दीवान का मतलब है प्रधानमंत्री।
आप क्या करते हैं, आपका रोजगार पेशा क्या है और पंडोखर धाम विजिट कैसे?
मेरा रोज़गार, मैं राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट में काम करता था। 2015 में रिटायर हो गया मैं और मेरी उम्र 67 है। और उसके बाद में जो जो पहले के एल भादानी ने मेरे मकान पे कब्जा किया था, उसी कारण से मेरे को बीकानेर से जैसलमेर आके रहना पड़ा। तो 94 से मैं जैसलमेर में ही रहता हूँ। और उसके बाद उस मेरे पे मुकदमे हुए, मैं रिपोर्ट करने गया तो मेरे पे सत्रह मुकदमे हुए टोटल। और, और उसके बाद मेरे को उसने चोरियां की, डकैती की और उल्टा कहा मेरे पे मुकदमे भी हुए। और उसका एक भाई था जो सरकारी में अपने इसमें जयपुर में अपने क्या कहते हैं इसको, जहाँ सीएम बैठते हैं ना, क्या बोलते हैं, सेक्रेटरीट में गस्टेड अफसर अधिकारी था और हो सकता है वो होम मिनिस्ट्री में हो, तो उसने उसकी सिफारिश से मेरे पे मुकदमे हुए।
आप पैतृक निवास पे नहीं रहते हैं, अपने पूर्वज का नाम बता दीजिए।
मेरे पूर्वज का नाम, पूर्वज मेरे जो ईश्वर सिंह दीवान है उनका नाम, और जिनका फोटो मेरे पास में है, और उनकी कुछ बैयाँ भी मेरे पास पड़ी है और कुछ चोरी हो गया है, उनके शिलालेख वगैरह काफ़ी कुछ चोरी हो गया, कुछ मेरे पास है। और जैसलमेर पहले ऐसे ऐसे पट्टे वगैरह नहीं हुआ करते थे। और एक हवेली है जो राजमाता जैसलमेर की, उसने मेरी हवेली को भी दे दिया। और जो दूसरे मकान हैं कुछ लोगों ने कब्जे कर लिया, क्योंकि मेरे पिताजी पर लाइबिलिटी थी, वो चले गए बीकानेर। चौरानवे में मैं आके रहा हूँ और मैंने आकर के मुकदमे लड़के मकान नंबर तीन सौ पचपन छप्पन को जीता हाई कोर्ट से। उसके बाद में मकान नंबर ये चौपन और सत्तावन ये मकान अभी भी लोगों ने कब्जा किया, अभी तोड़वा, अभी क्योंकि वो आगे भी कब्जा करना चाहता है छप्पन वाला, सत्तावन वाला। और इधर जो जो उनके जो जब वो इस दीवान निकलते थे घर से तो उनके घुड़साल से घोड़ा लेकर के पुराने मकान से तो उन्होंने उनके उनके ड्रम बजाए जाते थे। तो ड्रम वालों का मकान जो था वो तीन सौ चौपन था और अभी भी है। और उसके पास मेरा मकान है, दो मकान है मेरे, एक में छोटी होटल चलती है जिसका नाम ईश्वर पैलेस है, उसी में से ये चोरी हुआ है अभी। उसमें छह कुंडियाँ बनी हुई है, नीचे अंदर बढ़ते ही कुंडियाँ हैं, उन छह कुंडियों को खाली कर दिया गया पूरे को। बाईस तारीख की रात को चालू हुआ कार्य ये बारह बजे और सुबह साढ़े छः बजे ख़त्म किया। टोटल दस बारह दस और बारह के बीच में था। बीकान बीकानेर के पास में राजस्थान में डूंगरगढ़ से आए थे तीन लोग, एक बीकानेर का था, एक इसका बहनोई था, और जो औरतें थी चोरी में से चोरी भी किया गया है। और मेरे पिताजी का नाम शिवदान सिंह, हम ब्राह्मण हैं लेकिन हमको पिताजी को और उपाधि मिली हुई है।
आप आपके पिताजी का क्या नाम था?
हमारे इनको फोर फादर का नाम ईश्वर सिंह था। घर के आगे हाथी लगे हुए थे, जो हवेली से भी हाथी बेच दिए गए, जो अभी जिसको राजा ने कब्जा कराया उसके मटगोल बने हुए थे वो भी बेच दिए गए।
आपके पिताजी के पिताजी का नाम,
पिताजी के पिता का नाम अजीत अजीत मल था मेरे पिताजी का नाम।
उनके पिताजी का नाम
उसका पिताजी का नाम सूरज करण आचार्य है,
और सूरजकरण आचार्य जी के पिताजी क्या नाम?
ईश्वर सिंह, ईश्वर लाल है।
जो ईश्वर सिंह, ईश्वर लाल। सो इनके देखिए हाथ में एक तस्वीर है, आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। जैसलमेर दीवान स्वर्गीय श्री ईश्वर लाल आचार्य जी 1860 और 1881, ये क्या इक्कीस साल।
इक्कीस साल तक, इक्कीस वर्ष तक दीवान रहे प्रधानमंत्री जैसलमेर स्टेट के।
आप यहाँ देख सकते हैं, ये बगल में इनके परदादा लड़दादा ये बता रहे हैं, ये मतलब पांचवी पीढ़ी के इनके पूर्वज हैं और देखिए बगल में इनकी तस्वीर है।
हाँ लड़ दादा।
तो आपके पिताजी के ऊपर क्या लाइबिलिटी बनी?
मेरे पिताजी उनकी पांच तो बहनें, दादा हम गुजर गया था क्योंकि शौक लगा, और परदादा जी जो है वो सोलह साल में उनको मार दिया गया था इस जैसलमेर के राजा महाराजाओं ने। उसके बाप को ईश्वर सिंह को भी मार दिया गया था और सारी प्रॉपर्टियां कब्जे कर ली राज परिवार ने।
ईश्वर ईश्वर लाल जी के द्वारा, हाँ। आचार्य ईश्वर लाल जी के द्वारा कितने बच्चे थे
ईश्वर लाल जी की सिर्फ एक संतान थी जिसका नाम सूरजकर्ण था।
और क्या नाम बताया?
सूरजकर्ण ईश्वर लाल जी
सूर्य करण जी के कितने बच्चे थे?
एक अजीत मल जो मेरे दादा थे।
मतलब मतलब दो पीढ़ी तक केवल और केवल एक एक संतान थी और तीसरी पीढ़ी में?
तीसरी पीढ़ी में मेरे पिताजी और ताऊ जी हैं जो गोद गोद चले गए थे। दादा ने गोद दे दिया था उनको क्योंकि उनकी संतान नहीं थी किसी रिश्तेदार को, और मेरे पिताजी एक ही मानो आप, एक ही थे।
तो जहाँ जिस जिसने उनको गोद लिया होगा उनके प्रॉपर्टी में उनका हक तो बना होगा।
नहीं, उनका कोई हक नहीं है, उसने उनकी प्रॉपर्टी उनका हक है, वो उनके पास है,
जिन्होंने उनको गोद लिया, जिनको गोद दिया गया, उनकी प्रॉपर्टी में तो उनका हक है।
उनका उनका हक है उनका, और उनके पास ही है, आज भी बीकानेर में है वो। और
और जो प्रॉपर्टी आपके पूर्वज के द्वारा आपके पिताजी को मिली या फिर वो आपके पिताजी के पिताजी को मिली, तो क्या उसमें भी वो हकदारी दिखा?
नहीं, उसने कुछ हकदारी कोशिश की थी लेकिन उनको नहीं मिली क्योंकि मैं जैसलमेर में रहता था, कब्जा मेरा था, कब्जे के आधार पे मेरा मुकदमा फाइनल हुआ, हाई कोर्ट ने फाइनल किया और उसके बाद मैं वर्तमान में भी वहीं रह रहा हूँ। और बीमार होता हूँ तो बीकानेर आता हूँ।
तो
अभी मेरे मेरे साथ में बहुत ट्रेजिडियाँ हुई है, अभी बीमारी अवस्था में हूँ। उसके बाद ये पांडुकर धाम आया हूँ आशीर्वाद लेने।
जो जो पैतृक संपत्ति है आपकी, जहाँ पैतृक निवास है वहाँ आपका रहना नहीं होता?
नहीं, मैं वहाँ रह ही रहा हूँ। अभी जब से मेरा एक किन लोगों ने मेरे साथ में ट्रेजिडी की, उनका नाम लूँगा तो वो भी मेरे दुश्मन हो जाएंगे, इसे नाम नहीं ले रहा हूँ। मेरे एक बार तो मेरे को वहाँ पे मारा तालाब, मेरी जो ज़मीन है दादा के ईश्वरलाल का तालाब, वहाँ समाज के लोगों ने केस जीत गया, समाज के लोगों ने उस पर भी कब्जा किया। गणेश जी के मंदिर की जो मूर्ति थी उसको भी तोड़ के फेंका, मुकदमा भी हार गए। उसके बाद वो भगवान दास नाम का एक आदमी है, उसने पांच कमरे के ताला लगा रखा है, मेरे ताले मेरे ताले तोड़ करके सारे मैंने चौदह ताले लगाए थे। और एक जो है वहाँ विक्रम चूरा करके नाम का आदमी है, उसने दो कमरे के उसने ताला लगा रखा है, जहाँ मैं रहता हूँ तालाब के ऊपर जाके रहता हूँ, कभी कभी मेरा चौकीदार भी रहता है, उसके साथ मारपीट की और एक औरत से फ़ोन करा दिया, कोई बिहारी थी पता नहीं कहाँ की थी, उसे फ़ोन करा के मेरे पे मुकदमा भी कराया एक सौ इक्यावन का, पाँच सौ रुपये पुलिस वालों को दिए, पाँच सौ रुपये हॉस्पिटल डॉक्टर को दिए और मेरे पे मुकदमा कराया। और जब वो वहाँ आईजी आया उसी समय कुछ दिन बाद में, तो आईजी को सॉल उड़ाया उसने, जबकि वो तड़ी बार होना चाहिए वो आदमी। और मैं अकेला आदमी हूँ, उनसे लड़ नहीं सकता इतने लोगों से, इसमें क्या करूँ, पुलिस हेल्प नहीं कर रही है, इसलिए मैं इस बार पुलिस में गया नहीं। मैं सीबीआई जांच चाहता हूँ और सुनती चाहता हूँ, मोदी जी से भी बोलना चाहता हूँ, अगर वो सुन रहे हैं या होम मिनिस्टर सुन रहा है या फाइनेंस मिनिस्टर सुन रही है तो मेरी मदद करे, मेरे को मेरा सामान दिलाए, मैं तीस परसेंट सरकार को दूंगा।
आपका पैतृक निवास पे निवास है और निवास होने के बावजूद ऐसा क्या आपके साथ हुआ था कि आप केस करना पड़ा?
मेरे ऐसा है कि मेरा निवास जो है, मेरा एक खंडर मकान था, उसको ठीक करा करके मैंने छप्पन पचपन नंबर का मकान था, उसमें मैं रह रहा था। और इधर वाला था उसमें मेरा जो दामा ये था, मेरे साले का दामाद, इसको मैंने ये बात बताई थी कि मेरे फोर फादर रह गए, इस ज़मीन में कुछ है, तो वो एक बिश्नोई को लाया था, उसके पास मेटल डिटेक्टर मशीन थी और उसने वहाँ चेक किया। चेक करने के बाद में इन लोगों ने, उसने कहा यहाँ तो कुछ नहीं है। और ये लमसम कौन सी अभी की बात है, फरवरी रात से लगा के और तेईस फरवरी सुबह तक के अंदर, बाईस में, बाईस की बात है ये।
ये कब की बात है? 2022
आ, तो मैं कहाँ जाऊँ पुलिस के पास है, और तांत्रिक और लगा रखा है उन्होंने, मारने वाले लगा रखे, तो मैं किसके, और ये मेरे खिलाफ, क्योंकि इसको सारा धन खाना चाहिए था।
जिसके ऊपर आप आरोप लगा रहे हैं वो कहीं ना कहीं किसी सरकार से जुड़ा।
वो सरकार के वहाँ पे तो जैसलमेर एक ऐसा शहर है जो सरकार से, सरकार, पत्रकार और जो ऐसे कब्जा करते हैं ज़मीन में, उन सबसे जुड़ा हुआ है और गाइडिंग का काम उसका है। और अभी तीन साल से गाइडिंग चल रही नहीं है, तो ये चोरी का धंधा तो सबसे बढ़िया धंधा है, बढ़िया है एकदम अरबपति बन गया।
आज के दौर में, आज के दौर में सोशल मीडिया का ज़माना है। आप सोशल मीडिया के माध्यम से अपने यहाँ के मुख्यमंत्री,
सोशल मीडिया उससे मिला हुआ है, सोशल मीडिया भी जो जो मीडिया भी उसके साथ में ट्रैवलिंग कर रहे हैं, घूम रहे हैं, फैमिलियाँ साथ जा रही है, सोशल मीडिया खुद मिला हुआ है, पत्रकार मिला हुआ है, राजस्थान पत्रिका का पत्रकार मिला हुआ है। और जो फकीर था साला, अभी उसको कुछ बना दिया है वहाँ पे और भी कुछ, और लेकिन अब पैसे वाला हो गया, उसको गाँव की ज़मीन मिलती है, तलाई खोदने का पैसा मिल रहा है उसको, वो तो अरबपति वो बन गया, करोड़पति, मकान बन गए, होटल बन गए, जबकि वो तो कुछ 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 कमाई का साधन ही नहीं था, गाइडिंग करता था।
अगर कहीं से किसी व्यक्ति को समस्या होती है तो वो अपने स्थानीय थाने पे जाता है, थाने से में अगर नहीं सुनवाई होती है जिला मुख्यालय में जाता है, जिला मुख्यालय में नहीं सुनवाई होती है तो हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाता है। आपने क्या किया?
तो अरे हाई कोर्ट में जब जाएगा तो नीचे कोई सुनवाई करेगा, हाई वो बीच में थाने में ही मुकदमा आपके ऊपर दर्ज हो जाएगा तो आप कौन से थाने में जाओगे? जैसा कि पहला मेरे चौरानवे में हुआ और अभी भी अभी भी यही चांस है क्योंकि इनके सब सपोर्टर हैं, मेरा कोई सपोर्टर नहीं है। अभी भी ये ये होगा तो मेरे भी मुकदमा होगा। मैं नहीं चाहता कि मेरे मुकदमा हो, मेरे बच्चों को परेशानी, एक लड़का है मेरे, उसको परेशानी हो, लेकिन अब मैं तंग हो गया, मेरा बच्चा मेरे खिलाफ है, है तो है, लेकिन चोरी हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
आपकी कितनी संतान है?
मेरे सिर्फ एक लड़का है, ड्यू यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है और उसको टाइम नहीं है, बुक्स भी लिखता है, सिविल जजों को भी पढ़ाता था जोधपुर में, उसका नाम आशुतोष है।
अभी आपके द्वारा कमाई गई संपत्ति का कोई ब्यौरा है आपके पास कि क्या संपत्ति?
मेरे पास मेरे पास संपत्तियां हैं, बीकानेर में हमारे मकान है, मेरे हस्बैंड वाइफ के नाम से हमने लोन लेके मकान बनाया एक, ये संपत्ति है। कुछ ज़मीनें हैं, दो ज़मीन है प्लॉट बीकानेर में, तो वो भी वो लोन लोन उठाया हुआ उसका, वो उसका पट्टे हमारे पास नहीं है, मिल जाएगा मेरे को, ज़रूर जमा हो गया। नौकरी मैंने बच्चों को पढ़ाया, यही हमारी प्रॉपर्टी है। दो मकान मेरे पास हैं जैसलमेर में, वो मेरी प्रॉपर्टी है जिससे मैं कमाई खाता हूँ। करीब पंद्रह के बाद, चौरानवे के बाद में मेरे दो साल मेरी नौकरी चली गई, मेरी पत्नी की नौकरी चली गई, इन चोरों के कारण से, मुकदमों के कारण से, जबकि हम, हमारी चीज़, हमारा मकान और मुकदमा हम पे चोरी का।
तो कहीं ना कहीं वो आपके परिवार से जुड़े हुए हैं, जो चोरी या फिर जिसके द्वारा मुकदमा किया गया वो आपके परिवार से जुड़े हैं या फिर रिश्तेदार हैं?
चौरानवे में जो चोरी किया गया, मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है, मैं उसको सिर्फ जानता था, बीकानेर कॉलेज में पढ़ता था जब। और अभी जो बने ये रिश्तेदार क्या है, मेरे साले का दामाद है ये, ये, ये इसने गैंग इकट्ठा करके और ये चोरी करवाई और अरबपति बन गया। अब बच्चों को शादियाँ करना चाहता है, बच्चे की बहुत बड़ा ऐश करना चाहता है चोरी करके। और सोनारों के मोहल्ले सोनारों के मोहल्ले में डेली जा रहा है, उसने काफ़ी सोना बेच दिया है, सोना हीरा जवाहरात सब कुछ सब बहुत कुछ बेच दिया है।
2022 में आपके साथ
काफ़ी उसके पास चार पाँच टुकड़ों में बांटा होगा, उसकी बड़ी बहन बहन के यहाँ रखा, कुछ यहाँ रखा, घर में बहनों के पास में। वो खुद हमेशा सावचेत रहता है, बचन मैं कहीं नहीं बचूँ, दूसरे को बचाऊँ और बच जाऊँ, उसका ये मेंटेलिटी है। पहले भी
दो हज़ार दो हज़ार बाईस में आपके साथ रॉबरी हुई और आपके साले का दामाद है, जो आपके साथ रॉबरी किया है वो आपके साले का दामाद है, तो कहीं ना कहीं वो आपका रिश्तेदार तो सिद्ध होता है।
अब उसने प्लानिंग किया जरा। हाँ, रिश्तेदार तो है, शादी मैंने कराई और मेरे रिश्तेदार से मेरे से आना जाना था, मैंने उसको बताया खुद ने, भाई मेरे फोर फादर थे, यहाँ के जितने भी लोग रहते हैं अभी यहाँ सोना दबा हुआ है इस घर में, तो मैं जब रहता था तो किसी की हिम्मत नहीं हुई, मैंने खुद ने कहा मेरे को भी तू तेरे को दस परसेंट पाँच परसेंट लेना है ले ले, मेरे को मेरी चीज़ दे दे, या किसी और कोई आ रहा तो पच्चीस परसेंट तक मैंने अलाउ किया, लेकिन वो तो सारा ही उठा के ले गया, इसलिए मेरे को आपके सामने बोलना पड़ा।
तो दोस्तों ये है इनकी आप बीती और ये आए हैं पंडोखर धाम में। पंडोखर धाम से क्या उम्मीद रखते हैं?
पंडोखर धाम की मैं उम्मीद रख के आया हूँ कि मेरा ये ये काम इतनी दुनिया का काम हो रहा है, मेरा भी काम होगा। मेरे को आज नहीं बुलाया तो कल बुलाएंगे। और यहाँ मैं लोगों को देखता हूँ पंडोखर धाम में सब खुश होकर जाते हैं। मैं ninety five percent, ninety nine percent, एक परसेंट किसी को बहुत बड़ा हो तो अलग है, बाकी तो नाइन्टी नाइन परसेंट यही का हमारा पिचहत्तर हो गया, कोई कह रहा साठ हो गया, बाकी तो काम चल रहा है, उनका अमावस्या को आएंगे तो पूरा होगा। पंडोखर धाम तो ए वन काम कर रहा है, ए वन।
पंडोखर धाम को एक किनारे रखते हैं और प्रधानमंत्री से सीबीआई जांच की भी आप मांग कर सकते
मैं सीबीआई जांच चाहता हूँ। मैं इस मैं नीचे की कोई गवर्नमेंट को नहीं तो एप्लीकेशन दूंगा राजस्थान गवर्नमेंट को, मैं सीबीआई जांच चाहता हूँ।
हैं, निष्पक्ष जांच हो।
इसको अगर एसपी सुन रहा है तो एससीएम सुन रहा है या होम मिनिस्टर सुन रहा है तो इसकी जांच, इस मेरे जो केस है इसको सीधा सीबीआई को भेजें, इनके जूत पड़ेंगे, मार पड़ेगी तो हाँ करेंगे और माल मिलेगा सारा। और तीस परसेंट में सर सेंट्रल गवर्नमेंट को दूंगा और मेरा हिस्सा मेरे को दे और 20 परसेंट मैं धार्मिक स्थल या जो भी ऐसे कार्य में लगाऊंगा अगर मेरे को मिलता है तो। और ये सेंट्रल गवर्नमेंट ही दिला सकती है, स्टेट गवर्नमेंट नहीं दिलाएगी, नहीं दिलाएगी, नहीं दिलाएगी।
तो दोस्तों ये हमारे साथ थे,
या पंडोखर धाम इनकी कृपा दृष्टि हो गई तो मेरा काम हो जाएगा।
तो हमारे साथ जुड़े थे आ, क्या नाम बताएं आप?
ब्रज किशोर आचार्य।
हमारे साथ जुड़े थे ब्रिज किशोर आचार्य जी। इनकी काफ़ी समस्याएं हैं इनके परिवार से संबंधित, कहीं ना कहीं जो भी समस्या उत्पन्न हुई है इनके रिश्तेदार से संबंधित। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट से भी ये गुजारिश करता हूं कि निष्पक्ष जांच कराएं और इनको इंसाफ मिले। और दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।